हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी coordinate Geometry यानी nirdeshank jyamiti का एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जिसे हम कहते हैं Mid point formula, madhy bindu sootr. जनरली हम क्या करते हैं, हम फॉर्मूला ना रट लेते हैं ये जाने बिना कि वो आया कहाँ से, बना कहाँ से। तो आज हम यही देखेंगे कि ये जो Mid point formula है ये कैसे बना, जिससे कि हम उसे और अच्छे से समझ के यूज़ कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं Mid point formula का डेरिवेशन। तो अब हम सेक्शन फॉर्मूला यानी जो विभाजन सूत्र हैं वो सीख चुके हैं। तो क्या है हमारा section formula? X is equal to M one X two plus M two X one divide by M one plus M two, और y is equal to M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. और हमें पता है ये जो x और y है ये वो पॉइंट है जो हमारे लाइन सेगमेंट यानी जिसके पॉइंट्स हमें x1 x2 x1 यानी जिसके पॉइंट हमें x1 y1 x2 y2 दिए होते हैं उसको डिवाइड करता है। तो अब हम देखें, मान लें हम ये हमारा एक लाइन सेगमेंट है, ये पॉइंट A, ये पॉइंट B, A के कोऑर्डिनेट हैं x1 y1 और B के कोऑर्डिनेट हैं x2 y2। और यहाँ मिड में, क्योंकि Mid point formula है तो बिल्कुल इसके बीचों बीच एक पॉइंट है x कॉमा वाई जो इसे डिवाइड कर रहा है, यानी c मान लेते हैं इस पॉइंट को और इसके कोऑर्डिनेट x y है। ये इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, यानी एक पार्ट हमारा यहाँ है और एक पार्ट यहाँ है। अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम कहते थे कि वो कहीं भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं बीच में हो, लेकिन जब हम मिड पॉइंट की बात कर रहे हैं तो ये ज़रूरी है कि वो पॉइंट बिल्कुल मिड में होगा। अब जब वो बिल्कुल मिड में है, यानी वन पार्ट हमारा यहाँ पर है और वन पार्ट यहाँ है, it means वो उसे वन इज टू वन के रेशो में डिवाइड कर रहा है, यानी ये हमें मिल गया हमारा एम वन और ये मिल गया एम टू। अब ये सारी वैल्यूज़ यूज़ करके हम इसे सेक्शन फॉर्मूला, जो हमारा विभाजन सूत्र है ना, जो अभी हमने ये लिखा है, इसमें पुट करेंगे। तो इसमें वैल्यू रखना शुरू करते हैं। X is equal to M one, अभी हमने देखा वन है हमारा M one, into x two plus M two into x one divide by M one plus M two. Y के लिए भी रख लेते हैं, M one into Y two plus M two into Y one divide by M one plus M two, क्योंकि एम वन और एम टू दोनों ही वन वन हैं। आप यहाँ देखें तो ये तो एक्स टू हो गया और ये x one divide by two. Y को देखें तो y two plus y one divide by two. इसे थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं तो x मिल गया x one plus x two upon two और y हो गया y one plus y two upon two.
तो अब जब भी हमें ये बोला जाएगा क्वेश्चन में कि मिड पॉइंट है वो, तो उस समय हमें सेक्शन फार्मूला यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। हम डायरेक्ट हमारा ये फार्मूला जो है, जिसे हम Mid point formula कहते हैं, इसे यूज़ कर सकते हैं। यानी क्योंकि हमें पता है रेशो तो वन is to one का है, तो हमारे पास ये आ गया हमारा Mid point formula अगर हमें मध्य बिंदु किसी भी रेखाखंड का, लाइन सेगमेंट का दिया हुआ है। तो ये था हमारा formula derivation for mid point. तो अब इस डेरिवेशन को ध्यान रखिएगा, आपको फॉर्मूला रटने की ज़रूरत ही नहीं है, फॉर्मूला तो हमने डिराइव करना ही सीख लिया। तो प्रैक्टिस कीजिए इस डेरिवेशन की। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.